देश की विकास दर अगले वित्त वर्ष में छह से साढ़े छह फीसदी रहने का अनुमान है। बजट से पहले संसद में आज पेश साल 2020 के आर्थिक सर्वे में सरकार ने पांच साल में चार करोड़ नौकरियां देने के लिए चीन का फॉर्मूला पेश किया है। सर्वे में कहा गया है कि मेक इन इंडिया अभियान में assembly in India for world को शामिल करने से 2025 तक अच्छे वेतन वाले चार करोड़ रोजगार और 2030 तक ऐसी आठ करोड़ नौकरियां दी जा सकती हैं। आर्थिक विकास दर को लेकर अनुमान है कि ये आने वाले वित्त वर्ष में साढ़े छह फीसदी तक रहेगी। चालू वित्त वर्ष में ग्रोथ रेट पांच फीसदी तक रहने का अनुमान है। यह विकास दर पिछले 11 साल की सबसे कम होगी। इसलिए पिछले वित्त वर्ष यानी कि 2018-19 में ये छह दशमलव आठ फीसदी थी। सर्वे में कहा गया है कि ग्लोबल ग्रोथ में कमजोरी से भारत भी प्रभावित रहा है। फाइनेंशियल सेक्टर की दिक्कतों के चलते निवेश में कमी की वजह से चालू वित्त वर्ष में विकास दर घटी है, लेकिन जितनी गिरावट आनी थी अब आ चुकी है। अगले वित्त वर्ष में वृद्धि होगी। सर्वे में कहा गया है कि प्याज जैसी कमोडिटी की कीमतों में स्थिरता लाने के लिए सरकार के उपाय प्रभावी साबित होने नहीं लग रहे हैं। साथ ही बजट में इनकम टैक्स स्लैब में बदलाव के संकेत भी दिए गए हैं। सर्वे में कहा गया है कि 2014 से महंगाई लगातार घटती जा रही है, पर हाल के कुछ महीनों में ये फिर से बढ़ने लगी है। खाड़ी देशों में तनाव के चलते कच्चे तेल की कीमतों पर असर पड़ने की आशंका है, जिससे रसोई गैस सिलेंडर महंगा हो सकता है। अगर घरों की बिक्री बढ़ती है तो बैंकों और नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनियों को फायदा मिलेगा। आइए सुनते हैं मुख्य आर्थिक सलाहकार ने क्या कहा है।
Here is what is being shown on the right, which is the correlation of investment with GDP growth, with, you know, both contemporaneously and with lags. I want you to pay particular attention to the one that is being shown with the arrow, which is the, the correlation with a four-year lag, which is what is the impact on GDP, GDP growth this year due to the investment done four years back. That has a very strong positive correlation. If you look at the contemporaneous correlation, which is being shown in black, that is negative. Now, this is important for us to understand because, because as I just showed, the peak of the uh, credit happened in 2013, and after that, there has been actually a decline in credit, which has affected investment as well. And it's that four-year lag as a result of which the slowdown in investment has led to the growth slide, you know, starting from 2017 onwards.
Job creation, which is very important in the, in the Indian context today, can be furthered significantly by integrating Assemble in India for the world into the Make in India uh, campaign. The, the survey goes into great detail about how the ease of doing business can be enhanced by, by implementing specific suggestions to bring, bring India within the first 50 in the rankings in the, in the World Bank's Ease of Doing Business ranking. The survey highlights that the banking sector, when you compare the size of the economy, is at this point subscale, and that is something that we need to, uh, to, to think about. Finally, in keeping with the spirit of making economics relate to the common person, the economic survey brings the idea of Thalinomics, which is the economics of a plate of food in India.
Krishnamurthy Subramanian, जिन्होंने छह महीने में यह आर्थिक सर्वे तैयार किया है। आर्थिक सर्वे में सरकार को सुझाव देते हुए कहा गया है कि ग्रोथ को बढ़ावा देने के लिए चालू वित्त वर्ष में वित्तीय घाटे के लक्ष्य से पीछे हटना पड़ सकता है। संपत्ति के वितरण से पहले संपत्ति जुटानी होगी और कारोबारियों को सम्मान की नजर से देखना चाहिए। एक्सपोर्ट को बढ़ावा देने के लिए बंदरगाहों पर लाल फीताशाही खत्म होनी चाहिए ताकि कारोबारी माहौल आसान हो सके। बिजनेस शुरू करने, प्रॉपर्टी रजिस्ट्रेशन, टैक्स भुगतान और कॉन्ट्रैक्ट लागू करने के नियम आसान किए जाने चाहिए। उनकी वकालत भी इसमें की गई है। सरकारी बैंकों के कामकाज में सुधार और भरोसा बढ़ाने के लिए ज्यादा से ज्यादा नौकरियाँ सार्वजनिक की जानी चाहिए। आइए अब आपको हम बताते हैं कि आर्थिक सर्वे है क्या। आर्थिक सर्वे आम बजट से ठीक एक दिन पहले पेश होता है। आर्थिक सर्वेक्षण अर्थव्यवस्था की सालाना आधिकारिक रिपोर्ट होती है। इस दस्तावेज को बजट सत्र के दौरान संसद के दोनों सदनों में पेश किया जाता है, जिसमें भविष्य में बनाई जाने वाली योजनाओं और अर्थव्यवस्था में आने वाली चुनौतियों को सारी जानकारी दी जाती है। आर्थिक सर्वेक्षण में इस बात की जानकारी दी जाती है कि आगामी वित्त वर्ष में देश की अर्थव्यवस्था रफ्तार पकड़ेगी या फिर धीमी रहेगी। सर्वेक्षण के आधार पर ही बजट में ऐलान दिए जाते हैं। हालाँकि इन सिफारिशों को मानने के लिए सरकार बाध्य नहीं होती है। आर्थिक सर्वे को वित्त मंत्रालय के मुख्य आर्थिक सलाहकार और उनकी टीम तैयार करती है। इस बार मुख्य आर्थिक सलाहकार कृष्णमूर्ति सुब्रमण्यम, जैसा कि आप देख रहे थे, वो बता भी रहे थे कि उन्होंने क्या-क्या किया है, किन बातों पर ध्यान दिया है। देश में पहली बार आर्थिक सर्वे 1950-51 में जारी किया गया था। अब चर्चा करते हैं, समझने की कोशिश करते हैं, क्योंकि फाइव ट्रिलियन इकोनॉमी की बात जब सरकार आई थी तब की जा रही थी और कहा जा रहा था कि हम इसे बना कर रहेंगे, लेकिन तमाम सारी कमजोरियाँ देखी गई। चर्चा करेंगे सरकार की ओर से सरकार के प्रतिनिधि शिव प्रताप शुक्ला, जो कि वित्त मंत्री रहे हैं पिछली सरकार में, वित्त राज्य मंत्री रहे पिछली सरकार में, वो हमारे साथ मौजूद होंगे। इसके साथ साथ हम केटीएस तुलसी साहब के पास चलेंगे, जो कि कांग्रेस के सांसद हैं। वहीं प्रोफेसर प्रवीण झा, जो कि अर्थशास्त्री हैं, अमन अग्रवाल, जो कि टैक्स एक्सपर्ट हैं, वो हमारे साथ मौजूद होंगे, और गोपाल केडिया, जो कि चार्टेड अकाउंटेंट हैं, उनके पास भी चलेंगे। समझने की कोशिश करेंगे सबसे।
लेकिन सबसे पहले हम चलेंगे शुक्ला जी के पास। शुक्ला जी, पिछली सरकार में आप वित्त राज्य मंत्री रहे, बजट कैसे बनाया जाता है, सरकार किन बातों पर ध्यान रखती है, तमाम सारी चीजें हैं। लेकिन एक बात मैं कहना चाहता हूं कि देश की आर्थिक व्यवस्था इस वक्त थोड़ी डगमगाई हुई है। हालांकि यह कहा जा रहा है, आर्थिक सर्वे में भी कहा गया है कि अंतर्राष्ट्रीय कारण है जिनके कारण यह प्रभाव देखा गया है। अब जो प्रभाव पड़ना था वो पड़ चुका है, आगे बहुत बेहतर तस्वीर है। कुछ इसी तरह की बात पहले भी की गई थी, लेकिन बावजूद उसके राजकोषीय घाटे को कम करने पर रखा गया है। तमाम सारी बातें, संकेत इस सर्वे में देने की कोशिश की गई है। टैक्स स्लैब जिससे कि आम आदमी प्रभावित होता है, उस पर भी कुछ ना कुछ संकेत दिए गए हैं। हो सकते हैं कि इसकी घोषणा हम शनिवार को देख पाए। लेकिन आप क्या मानते हैं, सरकार की आर्थिक स्थिति क्या है और उस आर्थिक स्थिति को देखते हुए अगर इस आर्थिक सर्वे को देखें तो क्या ये ठीक आईना है?
देखिए, आर्थिक सर्वे ये जरूर है कि बजट के पूर्व आता है और आज जो हम ये कह सकते हैं कि आपने भी इसको स्वीकार होगा और सामान्य स्थिति में आर्थिक सर्वे एक नीति होती है, पूरे वर्ष का एक आईने की दृष्टि से होता है, तो आईने में कहीं न कहीं परिवर्तन की भी स्थिति होती है।
हम्म। हम्म। हम्म, हम्म।
उसके देख करके उसी आधार पर जो इंटरनेशनल रिलेशन होते हैं, जो आ, आ, पूरे आ, विश्व की स्थिति होती है, संरचना होती है, उस सबको देख करके ही होता है।
हम्म।
पिछली बार भी जो बजट आया था, उसके पूर्व भी जो आर्थिक सर्वे आया था, हमारा वह बजट तो अच्छा निकला।
हम्म। हम्म।
हाँ, ये जरूर है कि जिस तरह से पूरे विश्व में मंदी की स्थिति आई, भारत उससे थोड़ा सा प्रभावित जरूर हुआ, लेकिन भारत में जो बचत की परंपरा है, उस बचत की परंपरा ने भारत को पूरी तौर पर उबार करके रखा।
हम्म। जी।
जहां अन्य अर्थव्यवस्थाएं धड़ाधड़ गिरती चली गई, भारत की वह अर्थव्यवस्था गिरी नहीं, कुछ गिरी लेकिन फिर संभल करके उठ गई।
हम्म। हम्म।
तो मैं ये मान करके चलता हूं कि कल जो माननीय वित्त मंत्री जी बजट रखेंगी, वह आ, सरकार के दृष्टि से आ, किसानों को, विद्यार्थियों को, व्यापारियों को, सबको लेकर के चलेगा।
हम्म। हम्म।
और फाइव ट्रिलियन जो माननीय प्रधानमंत्री जी बार बार कहते हैं हम लाएंगे, वह एक उचित अर्थव्यवस्था के आधार पर अभी पांच साल का समय है, उस पांच साल के अंदर बाईस के बाद, बाईस और उसके बाद की स्थिति तक उन्होंने ये कहा है कि वो लाएंगे, तो निश्चित रूप से मैं समझता हूं कि वो आएगा।
हम्म। हम्म। आएगा। केटीएस तुलसी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। तुलसी साहब, जो बातें शुक्ला जी कर रहे हैं और जो बातें हमने आर्थिक सर्वे में देखी, इस तमाम सरकार के जो नुमाइंदे हैं उनके बयानों में देखा, फाइव ट्रिलियन इकोनॉमी की बात की गई थी और फाइव ट्रिलियन इकोनॉमी के लिए अगर देखा जाए तो आपको कम से कम आठ फीसदी जीडीपी ग्रोथ चाहिए, लेकिन सरकार ने जो अपना अनुमान रखा है वो छह और साढ़े छह के आसपास रखा है। संभव कैसे है?
ये तो संभव नहीं लग रहा।
हम्म।
मैं ये सोचता हूँ कि अगर हम आज अंदाजा लगाने की कोशिश करें नहीं कि पिछले 40 साल में यादगार बजट कौन-कौन से रहे, जो यादगार मेमोरेबल बजट्स जो हैं, अगर सबसे ज्यादा मेमोरेबल बजट जो है वो उन्नीस सौ इक्यानवे में डॉक्टर मनमोहन सिंह जी ने जो पेश किया, उससे इकोनॉमी खुल गई, दरवाजे सारे खुल गए और दुनिया की इकोनॉमी से इंटीग्रेट हुई।
तो सरकार झूठ बोल रही है? हम्म। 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 हम्म।
तो ये एक बहुत यादगार बजट है, उससे ग्रोथ भी बहुत बढ़ गई। दूसरा एक यादगार बजट है मोरारजी देसाई जी का 1968 में, जिन्होंने सेल्फ असेसमेंट सिस्टम लागू किया, उसके लिए वो बहुत याद, या, यादगार बन गया।
हम्म। हम्म। हम्म।
वाई बी चौहान साहब ने 1973 में कोल माइंस की नेशनलाइजेशन की और यशवंत सिन्हा जी ने अपने बजट में टेलीकॉम सेक्टर को ओपन अप किया। ये बहुत यादगार बातें हैं, बहुत इंपॉर्टेंट स्टेप्स हैं जो लिए गए।
हम्म। हम्म।
अब पी चिदम्बरम जी का जो बजट था उन्नीस सौ सतानवे में, उसमें इंस्टीट्यूशनल और रेगुलेटरी फ्रेमवर्क बनाया गया नया, वो भी बहुत सक्षम समझा जाता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
अब अभी तक जो पाँच बजट्स आए हैं मोदी जी के, उसमें मैं समझता हूँ कि एक यादगार जो प्रॉमिस है वो तो यही था फाइव ट्रिलियन इकोनॉमी, जो अभी संभव नहीं लगता।
जी। हम्म।
अभी इन्फ्लेशन तो नहीं है, इन्फ्लेशन काबू में रखा गया, मगर जो स्लो डाउन हो गया है ग्रोथ रेट, उससे उससे अनएम्प्लॉयमेंट बहुत हो गया।
हम्म। हम्म।
और इस वक्त इंडिया is young country, तो युवा लोग जो हैं वो बिना नौकरियों के बैठे हुए हैं, उससे बहुत ज्यादा उत्तेजना सारे देश में फैली हुई है। उसके लिए कुछ ना कुछ करना पड़ेगा। मैं समझता हूं कि अगर हम ये देखें कि ये कहा जाता है कि दो, दो करोड़ बासठ लाख नई जॉब्स 2011-12 में क्रिएट हुई थी, और फिर शायद ये क्लेम, क्लेम है कि 17-18 में भी हुई, मगर हुई या नहीं हुई अभी तक उसका, आ, उस, उसका नतीजा देखने में नहीं मिलता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
जॉब क्रिएशन सरकार की प्राथमिकता होनी चाहिए, सबसे आवश्यक बात वही है। और दूसरा, जो अगर जो इंफ्रास्ट्रक्चर स्पेंडिंग पे और ऑटो सेक्टर पे अगर उनको पैसा कोई दिया जाए ताकि ये फिर से बढ़े कुछ।
हम्म।
अदरवाइज ये जो अभी प्राइवेट इन्वेस्टमेंट बहुत कम आ रहा है, इससे इनसफिशिएंट गवर्नमेंट स्पेंडिंग है और उसी वजह से ग्रोथ का जो रेट है वो कम होता है।
हम्म। वो कम हो रहा है।
मैं ये समझता हूँ कि।
शुक्ला जी, एक चीज मैं आपसे पूछना चाहता हूं, क्योंकि बार-बार जो, जो सरकार घिर रही है वो सरकार घिर रही है आर्थिक मामलों पर। ये कहा जा रहा है कि जो बेरोजगारी खत्म करने की बात हुई थी, रोजगार देने की बात हुई थी, अब तक उस पर काम नहीं किया गया है। अब assembling in India for world यानी कि चाइना की थीम पर अब आप आगे बढ़ने की बात कर रहे हैं और हम कह रहे हैं चार करोड़ रोजगार देने की बात आप कर रहे हैं और कहा कि आप आगे जाकर ये आठ करोड़ तक हो सकते हैं। इसके साथ साथ बहुत सारे संकेत हैं। अगर आर्थिक सर्वे की बातों को देखा जाए तो इसमें बताते हैं कि जो जो अंतर्राष्ट्रीय बाजारों की स्थिति है, पेट्रोलियम को लेकर वो आपके महंगे हो सकते हैं, सब्सिडी को लेकर एक बड़ा खतरा हो सकता है। यानी कि अभी आप केवल एक तस्वीर दिखा सकते हैं, उम्मीद बना सकते हैं, बहुत ज्यादा उम्मीद इस बजट, बजट से की नहीं जा सकती है। स्पष्ट तौर पर अगर देखा जाए तो बात यह है।
देखिए, जिन जिन बजट की बात जिन जो लोगों ने चाहे मुरारजी भाई ने रखा, चाहे चौहान साहब की बात तुलसी साहब ने कहा,
हम्म। हम्म।
या मनमोहन सिंह जी, ये सही है कि मनमोहन सिंह जी ने जिस उदारीकरण को लाने की बात कही वह भारत के लिए एक रास्ता खोला, इसका इसको कोई इनकार नहीं करता है, लेकिन कुल मिलाकर के उसी मार्ग पर चल करके ये सरकार, हम तो ये थोड़े कहते हैं कि सरकार सब कुछ यही कर दी है, सरकारें होती हैं और उन सरकारों में श्री नरेंद्र मोदी जी की भी सरकार है जो प्रगति की तरफ ले चली है।
हम्म। जी। हम्म। हम्म। हम्म।
आप बताइए कि आखिर अगर इस देश में हम गरीबों को न लिए होते, लोगों को गैस के सिलेंडर न दिए होते, अगर हम आगे बढ़ करके जनधन खाते न खोले होते, आज जनधन खाते और बैंकों से लोन के सिस्टम को डेवलप करना, रोजगार ये दे रहा है।
हम्म। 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 नहीं, लेकिन शुक्ला जी, शुक्ला जी बात यहां पर जनधन की नहीं हो रही। दिल्ली के अगर विधानसभा चुनाव को देखा जाए तो बात वहां पर बेरोज, आपने, आप ये नहीं बोल रहे कि हमने रोजगार दिए, आप ये नहीं बोल रहे कि हमने जनधन खाते खोले, आप ये नहीं बोल रहे कि हमने गरीबों को घर दिया। शाहीन बाग, हर बीजेपी का नेता, हर बीजेपी का चुनाव प्रचारक सिर्फ शाहीन कार की बात कर रहा है, शाहीन बाग की बात कर रहा है और भारत पाकिस्तान की बात कर रहा है। ऐसा क्यों? अगर आपने किया है तो फिर शाहीन बाग को किनारे क्यों नहीं रखते?
देखिए, नहीं, हमने हम हमने हमेशा इसको किया है कि हमने रोजगार देने की बात कही है, जनधन खाते की बात कही है और मुद्रा योजना की बात कही है।
हम्म।
मुद्रा योजना के द्वारा इस देश में करोड़ों लोगों को जो लोन दिया गया, अरे भाई एक दो नहीं, आज हम समझ रहे हैं कि लगभग तेरह करोड़ लोगों को जो है ये मुद्रा योजना का लाभ मिला है।
हम्म, हम्म।
तो उसको अब शाहीन बाग यहाँ का तात्कालिक मुद्दा है, तो शाहीन बाग जो लोग ले आकर के जबरदस्ती पैदा किए हैं, हम उसको नहीं कहेंगे तो कैसे काम चलेगा?
हम्म। हम्म। नहीं, सिर्फ यही बोल रहे, यही, यही बोला जा रहा है, यही बोला जा रहा है।
हम उसको जरूर बताने का नहीं बोला जा रहा है, लेकिन हम ये, हम साथ साथ ये भी बोल रहे हैं कि हमने, हमने गैस का सिलेंडर दिया, ये भी बोल रहे हैं कि तेरह करोड़ लोगों को रोजगार दिया है, ये भी बोल रहे हैं कि चौंतीस करोड़ जनधन खाते खुले हैं जो कभी नहीं खुला, जो जीरो बैलेंस से खुला था और वो आज बढ़ करके इतना हो गया है, लोगों ने विश्वास उसमें जताया। हम सबसे पहले इसको कहते रहे हैं, लेकिन इसको दरकिनार करके लोग अपने मुद्दे को ला करके खड़ा कर देते हैं। क्या सी ए, सी ए जो आया है, एनपीए जो आया, इसके पहले ए, ए, का होम मिनिस्टर ने नहीं कहा था, का पी चिदम्बरम साहब ने 2010 में नहीं लाया था। तो अगर हम उस नीति को आगे बढ़ाते हैं तो कांग्रेस हमें सपोर्ट क्यों करती है?
चलिए एक छोटा सा रिएक्शन ले लेता हूं तुलसी साहब से, उसके बाद फिर बाकी एक्सपर्ट के पास चलूंगा।
कांग्रेस जो है।
तुलसी साहब, क्या हम माने कि इस बार जो बजट आने वाला है वो बजट सिर्फ पुराना कैनवास होगा और नए पेंट होंगे उसके ऊपर?
मैं ये देखने के लिए बहुत उत्सुक हूं कि ये बजट do do और डाई,
हम्म। जी,
ये ये दिमाग में बात रख के बजट बनना चाहिए। ये do and die नहीं वाली बात नहीं, डू और डाई।
हम्म। हम्म।
और दूसरा, इंफ्रास्ट्रक्चर में 102 लाख करोड़ का प्रावधान माना जाता है कि इसके करीब होगा, मगर अगर बेरोजगारी खत्म करनी है तो ये 300 करोड़ तक जाना चाहिए, 300 300 लाख करोड़ तक जाना चाहिए, तभी इंफ्रास्ट्रक्चर जो है किक स्टार्ट करेगा इकोनॉमी को, लोगों को नौकरियां मिलेंगी।
जी। हम्म। हम्म। हम्म।
और ऐसे ही जो रियल एस्टेट सेक्टर है वहां वहां पे भी तेजी थोड़ी कुछ आएगी।
हम्म।
अगर इंफ्रास्ट्रक्चर बनेगा तो उसके बाद हाउसिंग में होगा, फैक्ट्रीज बनेंगी। तो एक जो बेसिक चीज है वो ये है कि इंफ्रास्ट्रक्चर के ऊपर ज्यादा से ज्यादा खर्च किया जाए, ताकि इकोनॉमी में एक तो इंफ्रास्ट्रक्चर बनाने में नौकरियां बहुत मिलेंगी और फिर बहुत सारे और जो हैं उनको उनको भी नौकरियां मिलेंगी। तो नौकरी एक सबसे बड़ा बड़ा मुद्दा है। अभी तो हालांकि अर्बन प्रधान देश बन गया है।
जी।
अगर हम देखें तो दो, दो उन्नीस सौ इक्यानवे में तो रूरल रूरल सेक्टर में जीडीपी जो था वो बहत्तर प्रतिशत था, वो पचपन प्रतिशत था, मगर अब ये उन्नीस सौ उन्नीस में दो हज़ार उन्नीस में बढ़कर बहत्तर प्रतिशत हो गया है।
हम्म।
तो अर्बन इकोनॉमी है जो डील करती है, मगर इसी वजह से जो रूरल इकोनॉमी है वो निग्लेक्ट हो रही है।
हम्म।
आपको फार्मर की जेब में पैसा डालना चाहिए।
लेकिन सरकार कहती है कि हम किसानों की आय को दुगना करेंगे। एक्सपर्ट के पास चलते हैं, अमन अग्रवाल इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं। अमन साहब, आर्थिक सर्वेक्षण आपने देख लिया और अगर इस सर्वेक्षण को देखें तो आपकी पहली तस्वीर क्या दिखाई देती है? बजट कैसा होगा, किन बातों का ध्यान रखा जाएगा और क्या वाकई सरकार अपने घाटे को कम कर सकती है?
देखिए जी, मेरे विचार में जो इकोनॉमिक सर्वे आया है उसमें जो आंकड़े आए हैं उससे बड़ा अच्छा एक खाका निकल के आया है।
चुनौती।
दो तीन चीज़ें जो बड़ी अच्छी निकल के आई कि एक तो फिस्कल डेफिसिट जो उम्मीद किया जा रहा था कि काफ़ी ज़्यादा बढ़ेगा वो नियंत्रण में है। दूसरा जो इन्फ्लेशन है वो ओवरऑल कंट्रोल में रहा है, चार पॉइंट वन परसेंट के करीब जो टोटल निकला है। और उसी तरीके से जो मनी सप्लाई है, मॉनेटरी एम थ्री जिसे हम कहते हैं कि कितने रेट से पैसा बढ़ रहा है मार्केट के अंदर, वो भी नियंत्रण में रही, नौ पॉइंट एट परसेंट रही। जो थाली की बात की गई उसके अंदर भी वृद्धि देखी गई, तीस प्रतिशत की वृद्धि कुछ पंद्रह बीस साल के अंदर देखी गई है जो देखने को मिला है, और अभी भी जो पिछले दस साल के अंदर निकाला है उन्होंने उसमें भी देखने को मिला है। इसी तरीके से जो जीडीपी ग्रोथ है, ज़रूर हम कहते हैं कि जो प्रोजेक्टेड जीडीपी ग्रोथ थी कि हम सात परसेंट, साढ़े छः परसेंट के करीब ग्रो करेंगे जब साल शुरू हुआ था उस समय, और उसकी जगह हम फोर पॉइंट नाइन परसेंट के ऊपर ग्रो कर रहे हैं। पर जहाँ पे विश्व के अंदर बड़े-बड़े देश, काफ़ी सारे देश नेगेटिव ग्रोथ कर रहे हैं, आज हम फिर भी चार, four point eight, four point nine percent grow कर रहे हैं। और पीपीपी मेजर के अंदर हम बारह ट्रिलियन डॉलर इकनॉमी है, और जो नॉर्मल जीडीपी ग्रोथ के अंदर जो है अगर हम देखें तो करीबन 3.2 ट्रिलियन डॉलर इकोनॉमी है, वो हमारे लिए कम माध्यम नहीं है।
जी
इसके अलावा बहुत सारी उपलब्धियां सरकार की इन आंकड़ों में देखने को मिल रही हैं, और ये स्टैटिस्टिकल डेटा है, ये ऐसा नहीं है कि जो है सरकार अपनी मनगढ़ंत कहानियां बता रही है, ये एक स्टैटिस्टिक्स के बेसिस पे डेटा प्रेजेंट किया गया और आज से जब से हम देख रहे हैं पचास से हम इसको नियंत्रण करते आए हैं, देखते आए हैं कैसा चल रहा है।
जी
तो इसी तरीके से जो कैपिटल ग्रोथ देखी गई और जो चीज़ें फैक्टर देखे गए हैं जो हमें उम्मीद थी कि बहुत बिगड़े हुए हो सकते हैं, वो काफ़ी अच्छे निकल के आए हैं। और अब मेरे को लगता है कि जो सरकार है इसके देखते हुए जो अलग-अलग प्रावधान करने उन्होंने कि एग्रीकल्चर में कितना करना है, एजुकेशन में कितना करना है, और सेक्टर्स में कितना करना है, ताकि जो जॉब मोमेंटम आ सके, जो बात की जा रही है ग्रोथ देखी जा सके, जिन सेक्टर्स में नहीं हुई है उनमें दी जा सके।
जी
मेरे विचार में अच्छे प्रावधान कल हमें देखने को बजट के अंदर मिल सकते हैं।
मिल सकते हैं। प्रवीण झा साहब हमारे साथ मौजूद है। झा साहब क्या कहें, क्या वाकई सरकार इस देश के लोगों को खुश कर पाएगी? उम्मीद की जा रही है, लोग ऐसा मानते हैं बजट में।
देखिए, दो चीजें, एक तो बजट में क्या कर पाएगी सरकार, उसके लिए सबसे महत्वपूर्ण बात होती है कि आपके पास रिसोर्सेज हैं या नहीं, राशि कितनी है आपके पास।
हम्म।
जो इसी आकलन में जो सर्वेक्षण है इसमें वो बता रहे हैं कि दो लाख करोड़ जो है टैक्स का शॉर्टफॉल, हम्म, तो बहुत स्पष्ट है कि एक तो जो आपके रास्ते हैं वो काफ़ी सीमित हो गए हैं और कहीं से कुछ नया आपको दिखाई नहीं दे रहा है।
हम्म। हम्म।
क्या करेंगे आप, कहाँ से रिसोर्सेज जो है उगाहेंगे?
हम्म।
जीएसटी की स्थिति जो है वो ढुलमुल है, आप जो है सोच नहीं रहे हैं। कॉर्पोरेट टैक्सेस को हम जानते हैं कि पहले ही कम किया गया, ये इंडिकेट किया जा रहा है कि शायद इनकम टैक्सेस में भी शायद कुछ रियायत हो। इसका मतलब है कि आपका जो किटी है वो कम होने वाला है।
हम्म।
हम्म? ऐसी स्थिति में जो सबसे महत्वपूर्ण चीज़ होती है, जैसा मैंने कहा टैक्सेस का, तो वो तो है ही है। उसके अलावा ये आकलन भी जो है ये एक तरीके से ढुलमुल किस्म का आकलन है। मैं ये इसलिए कह रहा हूँ कि जितने सारे महत्वपूर्ण इंडिकेटर्स होते हैं अर्थव्यवस्था को लेके, उसमें चार सबसे महत्वपूर्ण होते हैं।
जी। जी। जी।
एक तो आपके निवेश की क्या स्थिति है, इन्वेस्टमेंट की जो स्थिति है, हम जान रहे हैं कि पिछले पाँच छः वर्षों में बेसिकली एक काफ़ी गंभीर स्थिति में वो रहा है।
हम्म। हम्म। हम्म।
जो पीक था वो आठ दस साल पहले पहुंचा था, 38% जीडीपी का जो था, हाँ, लेकिन उसके बाद जो है वो 26 और 29 परसेंट के आसपास अपना वो अटका हुआ है।
जी। हम्म।
अगर आप कंजम्पशन सर्वे के डेटा को माने तो हिंदुस्तान में पहली बार आज़ादी के बाद पहली बार जो कंजम्पशन है पर कैपिटा उसमें गिरावट आई पिछले छह वर्षों में, ग्यारह बारह सत्रह अठारह।
हम्म।
रूरल इंडिया में कंजम्पशन जो है दस प्रतिशत गिरा है प्रति व्यक्ति।
हम्म। हम्म।
हम्म? रोजगार की बात लोग कर रहे हैं, सभी लोग जानते हैं, इस पे शायद ही कोई असहमत होगा कि रोजगार की जो भयावहता है इस देश में, हाँ?
हम्म।
अगर आप इस आकलन में कह देते हैं कि भाई हम अगले पांच वर्षों में चार करोड़ कर देंगे, जब ये सरकार पहली बार आई थी, मोदी वन की मैं बात कर रहा हूं, तो उन्होंने कहा था साल में हम दो करोड़ नौकरी देंगे।
हम्म। हम्म।
क्या हुआ? अगर आप देखें किस रफ्तार से जॉब्स डिसअपियर किए हैं इस देश में, तो ये आकलन भी जो है ना, आकलन के पीछे भी एक मर्यादा होनी चाहिए।
हम्म। हाँ।
ये इतने कहते हैं ना जिसका कि रेत पे आधारित जो हो, जिसका सैंड अगर बेसिस हो, इस आकलन को कोई आकलन कहना ही नहीं चाहिए।
जी।
ये एक मजाक है, ये कोई आईना नहीं है।
कोई
ये अर्थव्यवस्था के साथ जो है एक दिवा स्वप्न दिखाने वाली जो प्रवृत्ति बनी हुई है, वही प्रवृत्ति चले जा रही है। आपने कह दिया हम ये कर देंगे, हम वो कर देंगे, आपको मुझे एक कोई चीज तो बता दो जो आपने कर दिया हो, ठीक है।
ये बड़ा सवाल है, ये पूछने की कोशिश करूंगा मैं शुक्ला जी से।
और
गोपाल हमारे साथ मौजूद है, उनके पास चलते हैं। गोपाल केडिया साहब, आर्थिक सर्वेक्षण में संकट दिए है, टैक्स आम आदमी सबसे ज्यादा दुखी इस बात को लेकर है, संकेत है इस बार शायद लोगों की ये मांग पूरी हो जाएगी, उम्मीद पूरी हो जाएगी।
देखिए, इस बार जो बजट आने वाला है, जहाँ तक इनकम टैक्स है, डायरेक्ट टैक्सेस है, ये गेम चेंजर होने वाला है।
जी। हम्म।
अभी जो भारत की जो स्थिति है, इसमें मिडिल क्लास को कहा जा रहा है कि बहुत ज़्यादा त्रस्त है, और इस बजट के माध्यम से आ, हमारी फाइनेंस मिनिस्टर मिडिल क्लास को बहुत ज़्यादा संतुष्ट कर सकती है।
हम्म। हम्म।
अब कहाँ कहाँ स्कोप है संतुष्ट करने के लिए मैं वो आपको बतला रहा हूँ। एक आम करदाता चार चीज़ों से अफेक्टेड होता है।
हम्म।
एक अफेक्टेड होता है कि थ्रेशोल्ड लिमिट हमारी इनकम टैक्स की क्या है।
हम्म।
जो थ्रेशोल्ड लिमिट अभी दो लाख पचास हज़ार रुपया है और एट्टी सेवन ए के भीतर बारह हज़ार पाँच सौ का रिबेट देने के बाद पाँच लाख तक कोई टैक्स नहीं लगता है।
हम्म।
मेरे को लगता है इस बार जो है थ्रेशोल्ड लिमिट बढ़ा के दो लाख पचास हज़ार से पाँच लाख कर दिया जाएगा और एट्टी सेवन ए का रिबेट खत्म कर दिया जाएगा।
हम्म।
इससे होगा क्या, अभी हमारे पास करदाता साढ़े छह करोड़ करदाता हैं, जिसमें चार करोड़ छियालीस लाख करदाता हमारे वो हैं जो कि अढ़ाई लाख से पांच लाख तक की रिटर्न फाइल करते हैं, लेकिन ये कोई टैक्स पेमेंट नहीं करते हैं।
हम्म। हम्म।
तो सरकार की किट्टी में बहुत ज़्यादा फर्क पड़ने वाला नहीं है और हल्का फुल्का जो फर्क पड़ेगा इससे वो सरचार्ज एंड सेस इनके पास एक झुंझुना है जिसके थ्रू ये पूरा कर सकते हैं। दूसरी चीज़ मैं आ जाता हूँ, रेट ऑफ इनकम टैक्स क्या होने वाली है। मेरे को लगता है इस बार, और मेरा मेरा लगता है मतलब उसके बेस, पीछे मेरा बेसिस है, कैलकुलेशन है कि पाँच लाख से दस लाख तक की रेट जो स्लैब रेट रहने वाली है वो दस परसेंट रहने वाली है, दस लाख से बीस लाख जो है वो बीस परसेंट रहने वाली है और बीस लाख से ज़्यादा तीस परसेंट स्लैब रेट रहने वाली है।
हम्म हम्म। हम्म। हम्म।
ये डायरेक्ट टैक्स कोर्ट कमेटी जो बनी थी उनका भी कुछ इसी तरीके से सजेशन था।
जी। जी।
हालांकि छः महीना उनको रिपोर्ट सबमिट किए हो गया, उस पर कोई कैलकुलेशन नहीं हुआ। तो हमारा 1961 में जो एक्ट आया था इनकम टैक्स एक्ट, अभी लग रहा है कि वही हमारा आगे तक चलता रहेगा, क्योंकि जो संशोधन करना था उसमें संशोधन कर दिया जा रहा है, समय समय पर किया जा रहा है।
हम्म।
जहां तक बात इन्वेस्टमेंट की बात है, या एटीसी की हम बात करते हैं, आम करदाता उससे बहुत अफेक्टेड होता है।
जी जी।
एक लाख पचास हजार की लिमिट है हमारी एट प्रेजेंट, तो मेरे को लगता है इसको पचास हजार और बढ़ा करके दो लाख रुपया कर दिया कर दिया जाएगा।
हम्म।
इससे सरकार एक तीर से दो शिकार कर रही है। बेसिकली इन्वेस्टमेंट सेविंग्स बढ़ रही है, इन्वेस्टमेंट बढ़ रहा है, और एक जो आम करदाता है, जो मिडिल क्लास है, वो खुश हो रहा है कि उनके हाथ में यूजेबल मनी, डिस्पोजेबल मनी ज़्यादा आ रहा है, जिससे कंजम्पशन बढ़ेगा, डिमांड बढ़ेगी।
जी। बिल्कुल, और लोग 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 चर्चा भी इस बात को लेकर कर रहे हैं कि बाजार में अगर पैसा आएगा तो निश्चित तौर पर उत्पादन पर फर्क पड़ेगा। शुक्ला जी हमारे साथ मौजूद हैं। शुक्ला जी, जैसा कि आपने देखा कि प्रोफेसर हैं, अर्थशास्त्री हैं प्रवीण झा साहब, उन्होंने कहा कि ये रेत पर तस्वीर उकेरने जैसा है, आप सिर्फ दोबारा स्वप्न दिखा रहे हैं, हकीकत में जो आपने खाका तैयार किया है ये खाका खाली है। तो ये इस तरह की बातें तो की जा रही हैं, लेकिन एक चीज जो बड़ी चीज है, क्योंकि हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने तमाम कारोबारियों के साथ एक बैठक की और कारोबारियों से कहा कि आप अपनी तकलीफ को बिना डरे हुए खुलकर मुझसे व्यक्त करें। उसके बाद एक एक आर्थिक सर्वेक्षण में एक लाइन आती है जिसमें यह कहा गया है कि संपत्ति के वितरण से पहले संपत्ति जुटानी है और कारोबारियों को सम्मान की नजर से देखा, देखा, देखा जाना चाहिए, क्योंकि कुछ समय पहले यह आया कि कारोबारियों को चोर समझा जा रहा है, उन्होंने अपनी पीड़ा को व्यक्त किया, उनके पास छापे पड़ रहे हैं, तमाम जो भले ही इंस्पेक्टर राज खत्म हो गया हो, लेकिन आज भी वो इतने परेशान है कि बहुत सारे लोग अपने बिजनेस बंद कर रहे हैं। उनका कहना यार इतना तनाव झेल के हम व्यापार क्यों करें। तो इस बात को सरकार समझी तो है, लेकिन देर से समझी है। शुक्ला जी।
नहीं, देखिए ऐसा नहीं है कि सरकार, हाँ मैं बता रहा हूँ, सरकार देर से नहीं समझी है। प्रधानमंत्री जी बा समय समय पर ऐसे सभी वर्ग के लोगों को बुला करके उनसे सलाह मशवरा कर लिया करते हैं और उनके ट्रेड में क्या परेशानी है उसको समझते भी हैं।
हम्म। हम्म।
अभी जब तुलसी साहब बात कर रहे थे तो ये सही है कि ऑटो सेक्टर पर तो ध्यान सरकार का है, इसी ने तो पहले भी ऑटो सेक्टर पर पहले भी मीटिंग बुलाई जा चुकी है और ऑटो सेक्टर को कैसे बढ़ावा जाए इसको की, किया जा चुका है।
हम्म। हम्म।
झा साहब ने जो कहा है, देखिए बड़े अर्थशास्त्री है, मैं उन पर कोई कमेंट नहीं करना चाहता हूँ, लेकिन इतना जरूर कहना चाहता हूँ कि दिखता क्यों नहीं है।
जी।
दिख तो रहा है ना कि आखिरकार रूरल सेक्टर की बात जो आपने कहा है, उसी रूरल सेक्टर पर सबसे पहले नरेंद्र मोदी जी का ध्यान था और कि कैसे हम उसको ठीक कर सकते हैं। अब कैसे ठीक करने की स्थिति में पैसे तो उसमें भी लगते हैं जो प्रधानमंत्री आवास बनता है, पैसे तो उसमें भी लगते हैं जो महिलाएँ सड़क पर जाती हैं उनको शौचालय उपलब्ध करा दिया जाता है, पैसे तो उसमें भी लगते हैं कि पर्यावरण को ठीक करने के लिए और लोगों को और आगे ले जाने के लिए उनको गैस का सिलेंडर दिया जाता है, पैसे उसमें भी लगते हैं।
जी। हाँ। हम्म।
तो वो पैसे कहीं और से नहीं है, पेड़ से झरेंगे नहीं, सरकार उसकी कोई न कोई व्यवस्था करती है।
टैक्स से ही आते हैं।
तो ऐसा नहीं है हिंद, हाँ, और आज की स्थिति ये है कि हमारी रक्षा व्यवस्था पूरी तौर पर सुदृढ़ हुई है, भारत की रक्षा व्यवस्था की हर जगह सराहना हो रही है। अगर सराहना हो रही है तो भारत की इकोनॉमी ठीक हुई है तभी तो हो रही है। एक बात आई जीएसटी की, जीएसटी में शुरू शुरू में जरूर आ, कभी पंचानवे हजार करोड़, कभी छियानवे हजार करोड़। आज आप स्वयं देख लीजिए कि हम जो एक्सपेक्ट कर रहे थे आज एक लाख करोड़ से ऊपर की जीएसटी आ रही है। हम व्यापारी को में जो बात आई कि जो
लेकिन आपने शुक्ला जी, सरकार ने जो लक्ष्य रखा था उससे दो लाख करोड़ कम संग्रह हो पाया है, इस बात को भी स्वीकार कीजिए। दो लाख करोड़।
लेकिन वह वो वह उसमें हुआ है कि जब पंचानवे हजार तिरानवे हजार की स्थिति आती थी, अब बढ़ना शुरू किया है। अब एक लाख करोड़ से ऊपर एक लाख चार हजार, एक लाख पांच हजार करोड़ रुपए जब आ रहे हैं तो धीरे धीरे वो बढ़ बढ़ करके एक अच्छी खासी स्थिति में आ जाएगा। तो जो गोपाल केडिया जी कह रहे थे, यह मान करके चलिए कि यह जो अर्थव्यवस्था भारत की है वह निश्चित रूप से एक सुदृढ़ अर्थव्यवस्था है। मनमोहन सिंह जी के भी समय में एक बार ऐसी स्थिति आई थी कि थ्री पॉइंट की कोई जीडीपी थी, आज तो उससे अच्छी बेहतर स्थिति में हम चल रहे हैं। जब पूरी तौर पर उदारीकरण था, आज उस सबको लेकर के चल रहे हैं। थ्री ट्रिलियन ट्रिलियन की स्थिति में हम फाइव ट्रिलियन आज नहीं कर ले रहे हैं। आज फाइव ट्रिलियन जो है चार साल पांच साल बाद कर करके उसको पूरी तौर पर हिंदुस्तान की अर्थव्यवस्था को ऐसा
शुक्ला जी, अगर आपने कह दिया कि सब सब कुछ बेहतर है, भारत की अर्थव्यवस्था सुदृढ़ है, तो मुझे लगता है कि जो इकोनॉमिक सर्वे आया है वो भी आपने झुटला दिया, इसमें जो तमाम चुनौतियों का जिक्र किया है।
देखिए इकोनॉमी, आपने दो बार, आपने एक बात कहा था, आपको ध्यान होगा कि उस समय जब आपने इकोनॉमिक सर्वे की बात कही थी तो आपने भी कहा था कि सरकार जरूरी नहीं है कि इकोनॉमिक सर्वे को पूरी तौर पर माने, यह एक रिपोर्ट होती और निश्चित रूप से
जी। तो सरकार जो खाका है इकोनॉमिक सर्वे का, इस इकोनॉमिक सर्वे में स्पष्ट तौर पर सरकार मान रही है कि स्थिति ठीक नहीं है, आगे आने वाले समय में स्थिति ठीक होगी।
अबे अरे भाई, आज तो इकोनॉमिक सर्वे आया है, आगे उस पर पूरी तौर पर विश्लेषण होगा, जो उसमें लेने लायक होगा हम जरूर लेंगे, जो द, जो थोड़ा छोड़ने लायक होगा उसे छोड़ेंगे।
जी।
लेकिन इस देश की अर्थव्यवस्था हम दिन प्रतिदिन दुरुस्त करते चले जा रहे हैं। यही कारण है कि आज लोगों को देहात में भी पैसे मिल रहे हैं। कभी एक ऐसा समय था देहात में भी पैसे की कमी थी, लेकिन आज लोगों के हाथ में मनरेगा के।
देहात में भी पैसे की कमी थी, स्थिति बहुत सुदृढ़ है। केटीएस तुलसी साहब, विपक्ष की पार्टियाँ, विपक्षी नेता झूठे सरकार पर आरोप लगाती है, बहुत बेहतर अर्थव्यवस्था चल रही है।
मैं ये इस बात से पूरा सहमत नहीं हूँ, <coughs> मगर ये जानता हूँ कि एशिया की तीसरी सबसे बड़ी इकोनॉमी भारत है, मगर इस वक्त थोड़ा मुश्किल में है और हवा जो है हमारे खिलाफ चल रही है।
हम्म। हम्म।
ये किसी सरकार का तो दोष है नहीं कि किस तरफ से हवा चलेगी, मगर ये जो प्रोलॉन्ग्ड स्लो डाउन है, ये हेडविंड जो है उसकी वजह से है। मैं समझता हूँ कि अगर कंज्यूमर को कुछ बढ़ावा दिया जाए तो ताकि वो खर्च करे पैसा, तो बैंक्स को ये कहा जाए कि उनको, उनको इजी टर्म्स के ऊपर पैसा दिया जाए तो सिचुएशन कुछ इम्प्रूव हो सकती है।
हम्म।
एक चीज मैं समझता हूँ कि बहुत अच्छी जो चली है इस सरकार के दौरान, वो है इंसॉल्वेंसी कोड।
हम्म।
और इंसॉल्वेंसी कोड ने एनकरेज किया बैंकर्स को कि वो हेयर कट लें, सब्सटैंशियल हेयर कट लें और लो परसेंटेज के ऊपर जो लोन्स हैं, अनपेड, अनपेड लोन्स हैं, उनका, उनका निपटारा किया, उनको, उनका सेटलमेंट किया।
हम्म। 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 हम्म।
ये अलग बात है कि स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ने अंडर रिपोर्ट किया बैड लोन्स को, मगर मैं, मैं ये समझता हूँ कि स्टिमुलस ग्रोथ के लिए बजट जो है वो बहुत आवश्यक है कि वो एक स्टिमुलस लेड पैकेज दे और ऑटो एंड हाउसिंग को प्राथमिकता दे।
ऑटो एंड हाउसिंग को प्राथमिकता। तमाम सारे जो, जो सर्वे है उसमें, उसमें इस बात का जिक्र भी किया है कि किस तरीके से बेहतर हो सकती हैं चीजें, उनको बेहतर किया जाए, कौन-कौन से वो सेक्टर हैं जिन पर सरकार फोकस करने वाली है। और इस बार, क्योंकि पिछली बार भी जब बजट आया था, बजट के बाद तमाम सारी रियायतें देने की कोशिश की गई थी, क्योंकि बाजार बहुत तेजी से नीचे जा रहा था, इसलिए उसमें सुधरने के लिए बहुत सारी रियायतों का ऐलान भी किया गया था। लेकिन अमन साहब, शायद पिछली बार जो गलती हुई इस बार गलती नहीं होगी। और एक लाइन में समझना चाहता हूं कि इसमें एक लाइन लिखी हुई है जिसमें कहा गया कि कारोबारियों को सम्मान की नजर से देखना चाहिए। जरा मुझे विस्तार से समझाइए, इसके कहने का मतलब क्या है कि अब तक क्या सरकार कारोबारियों को सम्मान की नजर से नहीं देख रही थी?
देखिए, इसका कहने का मतलब ये नहीं है कि इस सरकार ने या पिछली सरकार ने कारोबारियों को सम्मान से नहीं देखा, बट पिछले साल में हमें देखने को मिला कि कुछ कारोबारियों के अगेंस्ट काफ़ी स्ट्रॉन्ग एक्शंस हुए, कुछ और प्रॉब्लम्स आई जिसकी वजह से जो है सरकार के ऊपर भी जो है उंगली उठी है, अलग अलग विभागों के ऊपर उंगली उठी है। और उस वजह से निर्मला सीतारमन जी ने जब पहला पैकेज लगाने की कोशिश की थी उस समय एडमिनिस्ट्रेटिव रिफॉर्म्स की बात करी कि किस तरीके से ईज़ किया जाए, सिर्फ ईज़ ऑफ डूइंग बिजनेस की रैंकिंग बढ़ाने तो की तो बात है ही, साथ में जो एक फील गुड फैक्टर है। और फिर प्रधानमंत्री जी ने भी जो है 15 अगस्त को कहा कि हमें वेल्थ क्रिएटर्स को नमन करना चाहिए, वेल्थ क्रिएटर्स को बढ़ावा देना चाहिए, चाहे वो हम स्टार्टअप्स के थ्रू कर रहे हैं, चाहे हम बड़े निवेशकों की बात करें।
हम्म।
और हमने देखने को मिला, देखिए हमें ये देखना जरूरी है कि करीबन हमारा फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व आज की डेट में जो है 460 बिलियन डॉलर है, करीबन साढ़े चार से पाँच बिलियन डॉलर हर महीने के करीब हमारे देश में आ रहा है।
हम्म। हम्म।
अगर हमारा देश जहां वर्ल्ड में विश्व में मंदी झाई जा रही है, आईएमएफ की चीफ ने जब अपनी एनुअल मीटिंग इनॉग्रेट करी है अभी, तो उसने साफ कहा कि वर्ल्ड जीडीपी ग्रोथ करीबन 2.3% होने की उम्मीद है, करीबन 7.7 या 0.8% गिरने की उम्मीद की जा रही है इस बार। उसके बाद यह भी कहा गया कि हिंदुस्तान के ऊपर काफ़ी सारे देश डिपेंडेंट हैं और जो हिंदुस्तान में निवेश आ रहा है तो तभी आ रहा है ना जब कुछ यहाँ पे प्रोग्रेस हो रहा है, पॉजिटिव आ रहा है।
हम्म।
अगर पॉजिटिव नहीं होता, मैं बाहर ओईसीडी की मीटिंग्स, एडीडी की मीटिंग, वर्ल्ड बैंक की मीटिंग्स में देखता था, मिलता था लोगों से, निवेशकों से मिलता था, वो कहते थे कि हर एक हम प्रांत में जाते हैं तो अलग अलग टैक्स है, किसी किसी प्रांत में तो हम अपना बिजनेस स्टार्ट कर पा रहे हैं, बढ़ोतरी भी कर पा रहे हैं, और किसी प्रांत में हम चार पाँच छः साल लग गए हैं, हम अपना बिजनेस ही स्टार्ट नहीं कर पा रहे हैं।
हम्म। जी। हम्म।
अभी जो जीएसटी लागू किया गया उसकी वजह से अब उनको भी समझ आती है, बाहर से निवेश हिंदुस्तान में भी समझ आती है। अब कोई भी नया सिस्टम आता है उसको थोड़ा टाइम लगता है एस्टैब्लिश होने में, चीज़ों को सेटल होने में टाइम लगता है, थोड़ा उथल पुथल इस सरकार ने किया। एक एनपीए की जो रिजीम बनी हुई थी जिसकी वजह से आसान कर मार्केट में घूम रहा था, उसकी वजह से जीडीपी ग्रोथ हुई। जब अभी झा साहब ने कहा कि इतना निवेश हो रहा था, देखिए पहली बार जब कोई भी देश बढ़ता है, अब ये कहें कि अमेरिका जो है आठ परसेंट से छः परसेंट से छः सात परसेंट से ग्रो करेगा, नहीं ग्रो कर सकता।
हम्म।
अगर उसे डेढ़ परसेंट एक परसेंट भी ग्रोथ मिल जाती है वो भी काफ़ी बड़ी मानी जाती है।
हम्म।
इसी तरीके से जो इन्वेस्टमेंट ग्रोथ हो रहा है अभी भी हिंदुस्तान में हो रहा है, पर वो उस प्रतिशत से नहीं हो सकता जहां पे जो क्रेडिट दिया गया। मूडीज की रिपोर्ट ने बड़े साफ तौर पर कहा तो दो महीने पहले कि करीबन जो हमें क्रेडिट एक्सेस क्रेडिट क्रिएट किया गया ये 2010-2012 के बीच में क्रिएट किया गया जब वर्ल्ड रिसेशन आया हुआ था, ताकि उस सिचुएशन को कंट्रोल किया जा सके हिंदुस्तान में। अब वो क्रिएट तो कर दिया, उससे एक्सेस सरप्लस आ गया, लोगों के पास बहुत पैसा आया हुआ था, वो खर्च कराए थे, कंपनीज खर्च करे जा रहे थे, बैंकों का निवेश आप इस सरकार ने एनपीए पे मुहिम भी लागू करके वो पैसा भी काफी हद तक वापस लिया है बैंकों के अंदर और कुछ कोशिश की, कुछ गलतियां भी हुई सरकार की, अब उसको ठीक किया।
जी।
मेरे विचार में जो एडमिनिस्ट्रेटिव रिफॉर्म्स की बात जो पिछले काफी सालों से किया रही है, आपको आपको अचंभा होगा जान के कि 96 97 में बैंकर्स ने एक किताब निकाली, हमारे पास पड़ी है, किसी किताब देखनी हो तो, कि कौन कौन डिफॉल्टर्स हैं इतने बड़े बड़े निवेश कर।
जी। हाँ।
जब एनपीएस की पोजीशन 97 98 में बैंकर्स ने ही आउटले कर दी पार्लियामेंटेरियंस के सामने, मीडिया के सामने, जो और पोजीशंस हैं। तो आज तक अलग अलग सरकारें उसके ऊपर बैठी हुई थी, कुछ कर नहीं रही थी। अब इस सरकार ने कुछ मुहिम किया है तो कठिनाई की है, तो थोड़ी बहुत तो कठिनाई आएगी ही। एक जो
थोड़ी बहुत कठिनाई आएगी, उसे झेलना पड़ेगा। प्रवीण झा साहब मेरे साथ मौजूद है। झा साहब, जो बात की जा रही है आप उससे सहमत हैं या फिर सरकार प्रयास तो कर रही है, क्या किया जाए, कैसे बेहतर पटरी पर लाया जाए?
देखिए प्रयास अलग अलग देखिए प्रयास जहाँ तक टैक्सेस वाली बात थी उस संदर्भ में जो है आप प्रयास कर रहे हैं, बेसिकली उसमें हुआ ये जो सम्मान वाली जो बात हो रही है वो तो जहाँ तक वेल्थ क्रिएटर्स का सभी सम्मान करते रहे हैं, उसमें कोई नई बात नहीं है।
जी। हम्म।
लेकिन सर्वेक्षण में ये कहने की आवश्यकता क्यों पड़ी, ये गोपाल जी शायद बेहतर बता सकते हैं, टैक्सेस के बारे में बेहतर जानकारी इनके पास है।
हाँ, हाँ।
सीधी सी बात ये है कि एक जो हाई हैंडेडनेस जो पिछले दो वर्षों में हुआ है और जिस तरीके का एक फियर फैक्टर जो है जो कन्वे हुआ है उसको लेके शायद सरकार में भी एक चिंता व्याप्त हुई होगी, ये मेरा असेसमेंट है।
हम्म। हम्म।
उसके अलावा अगर आप बाकी चीज़ों के बारे में बात कर रहे हैं, मसलन आ, ये जो क्रेडिट फ्लो का जहां तक सवाल है, हम बड़ी सीरियस किस्म के चैलेंज वाले दौर से गुजर रहे हैं, काफ़ी मुश्किल है वहां पे।
हम्म।
वो एक मेजर फैक्टर है। अगर आप देखेंगे जो टॉप आपका जो फाइव परसेंट टेन परसेंट बोरोवर जो है वो तो ठीक ठाक अच्छी स्थिति में है, बाकी जो 70 टू 90 परसेंट बोरोवर्स जो आपके हैं उनकी स्थिति, मैं पूरी इकोनॉमी को, को, को लेकर बात कर रहा हूं जिसमें कि एमएसएमई भी है, रूरल इंडिया भी है, सभी लोग शामिल हैं उसमें। अगर आप उसको देखें तो जो रेट ऑफ एक्सपेंशन होता है क्रेडिट का वो सिकुड़ता चला गया इनके लिए।
हम्म।
तो आपको इन सारी चीज़ों को लेकर देखना पड़ेगा। जहां तक एनपीए का सवाल है, सरकारी आंकड़े आपको क्या बताते हैं कि जब यूपीए सरकार अपने शासनकाल के अंतिम दौर में थी और पिछले वर्ष के जो आंकड़े हैं आपको कम से कम वो फिगर जो है तीन गुना ज्यादा है।
हम्म।
नए नए किस्म के एनपीए इसमें हुए हैं। ये जो इंसॉल्वेंसी कोड जो था, रघुराम राजन जी का एक बहुत बढ़िया एक प्रयास था ये, और उससे जो फायदे हुए हैं, जैसा वो तुलसी साहब ने कहा, शुक्ला साहब भी ज़रूर कहेंगे इस बात को कि वो अच्छी चीज़ थी, कुछ अच्छे कदम लिए गए, ये कोई जी जी।
बिल्कुल अच्छे कदम इसलिए भी क्योंकि अगर नहीं की जाती तो धीरे धीरे इकोनॉमी कहीं ना कहीं गड्ढे में चली जाती है। जब आप आर्थिक स्थिति को ठीक करने जाते हैं तो आपको कड़वी दवाई भी पिलानी पड़ती है। गोपाल केडिया साहब हमारे साथ मौजूद हैं। गोपाल केडिया साहब, चाहे वो डायरेक्ट टैक्स, टैक्स हो या फिर इनडायरेक्ट टैक्स हो, क्या इस बार सरकार वो प्रयास करेगी जो कि उम्मीद की जा रही है? क्योंकि व्यापारी वर्ग, आम आदमी और उत्पादन करने वाला हर व्यक्ति सरकार से उम्मीद लगाए बैठा है कि वो अगर रियायत दे तो हम चीजों को बेहतर करने को तैयार हैं और इससे कहीं ना कहीं बाजार को एक बूम मिलेगा।
देखिए, अभी जो बात चल रही थी कि सरकार व्यापारियों को चोर समझती है, मैं इस चीज़ को सर्टिफाई करता हूँ कि इनकम टैक्स डिपार्टमेंट हर एक व्यापारी को चोर समझता है और इस चीज़ को चेंज करने की ज़रूरत है, रिवर्स करने की ज़रूरत है।
हम्म। जी। हम्म।
मैं चूँकि income tax, income tax appellate tribunal का जज रह चुका हूँ, तो मैं ऊपर से नीचे तक और चार्ट अकाउंटेंट में प्रैक्टिस भी करता हूँ, तो मेरे को सारी चीज़ें पता हैं कैसे चल रहा है, क्या चल रहा है।
हम्म। हम्म। हम्म।
मेरे को साफ तरीके से लगता है कि व्यापारी वेल्थ क्रिएटर है और इकोनॉमिक सर्वे में भी इस चीज़ को कहा गया है।
हम्म। हम्म।
सुब्रमण्यम साहब ने वेल्थ क्रिएटर क्रिएशन की बहुत कस के बात करी है और उसको हम लोग किसी भी तरीके से डिमोरलाइज नहीं कर सकते, वो ही इकोनॉमी को आगे बढ़ाता है।
जी।
इस कंसेप्ट को देखिए, अभी इनकम टैक्स डिपार्टमेंट ने पहले पंद्रह लोग, फिर पंद्रह लोग, फिर इक्यावन लोग डिसमिस किया उन लोगों ने, लेकिन वो ऑलरेडी उनके अगेंस्ट में सीबीआई की इंक्वायरी चल रही थी, वो वैसे भी डिसमिस हो जाते हैं, तो मरे हुए आदमी को आपने मार दिया, तो आपने अपना कंट्रीब्यूशन कुछ नहीं किया। मेरे को लगता है कि जो हमारे टॉप हायरार्की में लोग हैं उन लोगों को इनफैक्ट पता नहीं है कि नीचे ब्यूरोक्रेट्स क्या कर रहे हैं, किस तरीके से काम कर रहे हैं और किनके साथ कैसे ट्रीट कर रहे हैं। मैं अभी आपको लेटेस्ट एग्जांपल बताता हूं। आठ नवंबर 2016 को डिमोनेटाइजेशन आया, उसके बाद यह शिकायत रही, लोगों ने बैंक में पैसे जमा कराए, ये किया वो किया। उस साल का असेसमेंट अभी 31 दिसंबर 2019 को उसकी लास्ट डेट थी जिसमें असेसमेंट किया गया। इरिस्पेक्टिव जेन्युइन बिजनेस किसी ने किया, जेन्युइन पैसा जमा कराया, एक इंस्ट्रक्शन था ऊपर से कि जिसने जितना पैसा जमा कराया आप उस पर उतना एडिशन कर दो, और एक सेक्शन 115 बीबीई एक सेक्शन था जिसके भीतर 87% टैक्स लगता था, अगर 10 करोड़ उसने जमा कराया तो 10 करोड़ उस पर टैक्स लगा दिया गया।
जी। जी।
किसी की कोई बात नहीं सुनी गई और सरकार ने जो है एक ऐसा नोशनल डिमांड क्रिएट कर दी जो कभी उनके पास रिकवर नहीं होएगी।
नहीं थी, जी।
अब वो अपील में चलेगी और अपील में क्या होता है, जो इनकम टैक्स में प्रैक्टिस करते हो, जो चार्टर्ड अकाउंटेंट हैं, उनको अच्छी तरीके से पता है कि कितना करप्शन घुसा हुआ है वहां पर। तो सरकार की यहां पर खराब इमेज होती है। सरकार को इन चीज़ों को सुधारने की जरूरत है।
सरकार को इन चीजों को सुधारने की जरूरत है। केटीएस तुलसी साहब को जाना, एक अंतिम सवाल लेते हैं। तुलसी साहब, आप विपक्ष की पार्टी में हो और ये कहा जा रहा है कि सरकार कुछ भी करे, कितने भी बेहतर काम करे, देश की तस्वीर को बेहतर बनाने की कोशिश की, लेकिन विपक्ष आरोप लगाता है। इस बजट से विपक्ष को क्या उम्मीद है, आपको क्या उम्मीद है, सरकार को कैसा बजट लाना चाहिए?
मैं समझता हूं कि समझता हूं मुश्किल भी है <clears throat> क्योंकि भारत एक हाई डेट कंट्री है, हमारा कर्जा बहुत है और डेट टू इक्विटी रेशो तकरीबन मैक्सिमम है।
हम्म। हम्म।
ऐसे ऐसी हालत में ये उम्मीद करनी कि बहुत सारा टैक्स रिडक्शन होगा वो शायद सही ना हो।
हम्म।
और दूसरी मुश्किल सरकार की ये भी है कि नए प्रोजेक्ट्स बहुत कम आ रहे हैं। 2015 में एफडीआई जो आई वो 60 बिलियन के प्रोजेक्ट्स लगे।
जी।
60 बिलियन के 2015 में और 2018 में 55 बिलियन के प्रोजेक्ट्स लगे।
हम्म। हम्म।
तो इस वजह से आप अगर कंपेयर करें चाइना से तो 107 billion dollars as compare to India 55 billion.
हम्म।
तो uh, यही है कि इंफ्रास्ट्रक्चर और हाउसिंग में अगर सरकार पैसा डालती है तो नौकरियाँ भी आने की उम्मीद है और कुछ इकोनॉमी किक स्टार्ट की जा सकती है। आ, मैं कोई ज़्यादा नहीं समझता हूँ कि एक से इनका डिमांड ये भी है रियल एस्टेट सेक्टर का कि सिंगल विंडो क्लियरेंस होनी चाहिए, नहीं तो प्रोजेक्ट्स बहुत ओवररन हो जाता है और उनकी उनकी प्राइस बढ़ जाती है।
जी। हम्म। जी, बहुत बहुत शुक्रिया करेंगे तुलसी साहब का जो इस चर्चा में हमारे साथ बने रहे।
इसीलिए मैं समझता हूँ।
शुक्ला जी के पास चलते हैं। शुक्ला जी, निश्चित तौर पर सरकार के सामने चुनौती है क्योंकि आमदनी अठन्नी है तो खर्चा रुपया है। बहुत सारे बड़े मंत्रालय जो इंफ्रास्ट्रक्चर का काम करते हैं, चाहे सड़क परिवहन मंत्रालय हो या फिर ग्रामीण विकास मंत्रालय हो, तमाम ऐसी ऐसी सरकार की फ्लैगशिप योजनाएँ हैं जिनमें सरकार पैसा डालना चाहती है। हाल ही के दिनों में रिपोर्ट्स आई कि सड़क परिवहन मंत्रालय पर उतना फंड नहीं है। हाल ही में रिपोर्ट आई कि प्रधानमंत्री ग्रामीण सड़क योजना जो कि अटल बिहारी वाजपेयी ने शुरू की थी, उसके लिए उन सड़कों का करीब 10 साल हो गया, अब उनके रखरखाव के लिए उतना फंड नहीं है। सामाजिक सरोकार की योजना है, मनरेगा एक बड़ी योजना है जिसे पहले आपने बहुत ही बेकार योजना बताया था, बाद में आपने उसे स्वीकार किया। लेकिन यह बात सही है, सरकार अगर फंड जुटाए तो कहां से जुटाए? सरकार के पास बहुत कम संसाधन ऐसे हैं जहां से पैसा आना है और खर्च करने की स्थिति ज्यादा है, क्योंकि सरकार को रोजगार बढ़ाना है, सरकार को तमाम योजना है, सरकार को पुल पुलिया का निर्माण करना है, सरकार को बेहतर स्कूली शिक्षा देनी है, सरकार को मिड डे मील भी देनी है, सरकार को गरीबों के लिए मकान भी बनाने हैं, तमाम सारी चीजें। ऐसी स्थिति में आप क्या मानते हैं, देश खुश होगा शनिवार को बजट को लेकर?
मुझे लगता है कि निश्चित रूप से खुश होगा। इस नाते कि ये सही है कि शुरू स्थिति में मनरेगा की जो बात जो कही थी, आज देखिए वही मनरेगा की स्थिति है।
जी।
जब बैंकों में खाते खुले तो वो पैसा सीधे सीधे उनके खाते में गया और आज ग्रामीण स्तर पर भी मनरेगा से लोगों को काफी कुछ रोजगार मिला है।
हम्म। हम्म। हम्म।
उस मनरेगा के आधार पर ही हम प्रधानमंत्री जो सड़क ग्रामीण सड़क संपर्क मार्ग है उस पर भी काम कराना शुरू किए हैं और इसी आधार पर इंस्ट्रक्शन बाकायदे ग्राम प्रधानों और सबको भी और पीडब्ल्यूडी को भी है।
हम्म।
यहाँ जो स्थिति आई है वो मुझे लगता है कि सरकार काफी कुछ ये कर रही है। अभी सड़क परिवहन के जो मंत्री है वो जो है, उन्होंने एक बात बहुत साफ साफ कहा है कि हम और अधिक पैसा इसमें देने जा रहे हैं।
गडकरी साहब। हम्म।
और आप भी देख रहे हो, सभी लोग देख रहे हैं कि किस तरह से इंफ्रा इंफ्रास्ट्रक्चर जो है पूरी तौर पर बढ़ता चला जा रहा है। तो मुझे लगता है कि कल का बजट काफी कुछ ठीक रहेगा, अस्थाई होगा और उस अस्थाई बजट के आधार पर लोगों को विकास मिलेगा, रोजगार भी बढ़ेगा और उद्योगों को भी खुशी मिलेगी।
उद्योगों को खुशी मिलेगी।
ये निश्चित रूप से।
अमन साहब, वर्तमान परिस्थिति आपको पता है, सरकार के पास फंड कितना आपको पता है, सरकार के पास चुनौतियाँ कितनी आपको पता है, और सरकार किसानों की दुगनी आय करने की बात कर रहा है। बहुत सारे, बहुत सारी सरकार की स्कीम है, नई स्कीम है, गरीबों के लिए है, दलितों के लिए है, पिछड़ों के लिए है, सरकार जो करना चाहती है। आपको क्या लगता है, उम्मीद कितनी?
देखिए जी, उम्मीदें तो सर लोगों की बनी रहती हैं और बनी रहनी भी चाहिए, तभी सरकारें काम करेगी और विपक्ष का काम है उसको निकालना ताकि वो अच्छे से काम कर सके।
हम्म।
वो दोनों चीज़ें ज़रूरी हैं और चलती रहनी चाहिए।
जी।
जहाँ तक एक्सपेक्टेशन थ्योरी होती है जिसे हम पढ़ाते भी हैं, उसके अंदर देखा जाए कि इस समय जो है पूरे भी हिंदुस्तान में एक्सपेक्टेशन सरकार की तरफ से और बजट की तरफ से बहुत कम है, क्योंकि उनको उम्मीद कम नज़र आ रही है।
हम्म।
मेरे विचार में सरकार के पास फिस्कल स्पेस भी काफ़ी है, खर्चा करने की क्षमता भी काफ़ी है, उनके पास माध्यम भी बहुत सारे हैं और सरकार उन माध्यमों को लेके जो फिस्कल स्पेंडिंग जो करना चाहती है वो ग्रोथ ओरिएंटेड फिस्कल स्पेंडिंग करे, मिठाई बांटने के अंदर ना करे, जो पहले काफ़ी सरकारों ने की है।
हम्म। हम्म। हम्म।
अगर वो ग्रोथ ओरिएंटेड स्पेंडिंग करेगी, फिस्कल स्पेंडिंग, वो आगे जाके उसको रेवेन्यू जो देगी, लोगों के कॉन्फिडेंस में भी देगी, ट्रस्ट में भी देगी, वेल्थ क्रिएशन में भी देगी। और मेरे विचार में कल का बजट काफ़ी अच्छा और लोगों के चेहरों पे खुशी लाता हुआ दिखाई देगा, because इस समय लोगों की जो एक्सपेक्टेशन है कल के बजट से बहुत कम है, क्योंकि उनको पता नहीं क्या हो पाएगा, because जो निराकता फैला रखी है कि कुछ है ही नहीं सरकार के पास, हाथ में कुछ है ही नहीं। आज जो आंकड़े आए इकोनॉमिक सर्वे में और जो उसने फिस्कल स्पेंडिंग के और, और बाकी आंकड़े दिखाए हैं टेबलों के अंदर, उससे क्लियर नजर आता है कि सरकार की क्षमता काफ़ी अच्छी है और वो अच्छे कदमों पे चल रही है।
चलिए, एक तो आंकड़े हैं जो बताते हैं सरकार की क्षमता अच्छी है, दूसरी चीज है कि लोग कह रहे हैं कि आखिर सरकार कैसे करेगी, कहां करेगी। लोग ये भी कह रहे हैं कि अगर सरकार करने की स्थिति में होती तो शाहीन बाग जैसे मुद्दे को राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय नहीं बनाया जाता। झा साहब, मैं आपसे पूछना चाहता हूं, 2024 के सपने की नींव है ये बजट, क्या इस बजट में 2024 का सपना दिखाई देगा?
भूल जाइए, दिवा स्वप्न, कुछ भी कोई आधार तो होना चाहिए ना।
जी। हम्म।
अगर आप कहते हैं कि पांच ट्रिलियन हो जाएगा, उसके लिए जो आपका एक एवरेज ग्रोथ रेट होना चाहिए, आप उससे इतना पीछे हैं, इतना अलग हैं, इतना दूर हैं।
हम्म।
तो अगर आप उसकी बात कर रहे हैं, उसके अलावा जो बाकी और तो और चीज़ें आप छोड़ दीजिए मनोज जी, आप सीधी सी बात देखिए, जो सबसे मजलूम तबका है, बैक वेजेस की क्या स्थिति है नरेगा में अभी, आप बस मुझे ये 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 आंकड़ा देख लीजिए।
हम्म।
सिर्फ एक राज्य जो है राजस्थान, वो कह रहा है कि 600 करोड़ का बैक वेज जो है वो पेंडिंग है और ये केंद्र सरकार जी जी नहीं, मैंने आपको वही 91 परसेंट के आसपास है।
नहीं, कई तमाम राज्यों की यही स्थिति है कि उनका पैसा नहीं मिल पा रहा है। हम्म
अगर आप अपने आ, सबसे मजलूम सिटीजन्स के साथ ये कर रहे हैं, कहाँ कौन सा वेलबींग की बात आप कर रहे हैं फिर?
हम्म
बाकी तो आप छोड़ दीजिए, बहुत सारी बातें जो हैं वो जहां तक आंकड़ों के आंकड़ों के बारे में तो मैं आपको बहुत विश्वास के साथ कह सकता हूं कि इतनी बुरी स्थिति में हम हैं, इन्वेस्टमेंट को लेके, कंजम्पशन को लेके, जो रेट ऑफ ग्रोथ जो होता है तमाम स्कीम्स में जहां जिससे वेलबींग पे इंपैक्ट होता है, चाहे वो एजुकेशन हो चाहे हेल्थ हो, आप रेट ऑफ ग्रोथ देखिए।
हम्म जी। हम्म
अगर आप इन तमाम चीज़ों को लेके देखें तो हम एक बहुत कठिन दौर से गुजर रहे हैं और उस डिनायल से निकलना सबसे पहली ज़रूरत है किसी भी जिम्मेदार सरकार की। जब तक आप वो नहीं करेंगे तब तक आप उम्मीद नहीं।
तब तक उम्मीद नहीं है। गोपाल साहब, मैं आपसे पूछना चाहता हूं, क्या इस दशक का सबसे कठिन बजट हो सकता है ये?
नहीं, देखिए, सबसे कठिन बजट बजट तो नहीं होगा ये। ये है, मैं मैंने बिगनिंग में भी कहा था, this budget will be a game changer budget, क्योंकि इसमें निर्मला सीतारमन जी का ये सेकंड टाइम बजट पेश करेंगी और बीच में एक जो है उन्होंने सितंबर में भी कुछ चेंजेस कर दिए थे।
हम्म जी। हम्म
तो कहने का मतलब ये सरकार उस हिसाब से चल रही है जैसी आवश्यकता है, so they are taking the decisions.
हम्म
इस बजट में इस बजट में पूरा समय मिला है इन लोगों को वर्किंग करने का, और जो दशा और दिशा जो देनी है इकोनॉमी को, इस और डायरेक्ट टैक्सेशन या हम जीएसटी की बात करें, जीएसटी को तो जीएसटी काउंसिल इसको डिसाइड करेगी। तो इस बजट में मेरे को लगता है कि सारी चीज़ों का समाधान होगा और जो डायरेक्शन मिलना चाहिए वो डायरेक्शन इस बजट में निश्चित रूप से मिलेगा।
निश्चित रूप से मिलेगा। बहुत बहुत शुक्रिया करना चाहता हूं अमन साहब, समय की कमी है, शुक्रिया करना चाहता हूं शुक्ला जी का, शुक्रिया करना चाहता हूं झा साहब का, शुक्रिया करूंगा मैं केडीए साहब का, शुक्रिया करूंगा अग्रवाल साहब का। लेकिन सबसे बड़ा सवाल है कि सरकार के पास समय नहीं है, पूरे देश में चर्चा इस वक्त बनी है कि सरकार आर्थिक मोर्चे पर कमजोर है, इसलिए सरकार को बहुत जल्द में फटाफट इस बजट में वो तमाम तस्वीरें दिखानी होंगी जिसके थ्रू अर्थव्यवस्था को वूम मिल सके। इसलिए हमने आज का जो विषय रखा था उसका लिखा था 2020, यानी कि फटाफट। अब देखना होगा कि कल के बजट में क्या सरकार वो विषय लेकर आती है, क्या सरकार वो तस्वीर दिखा सकती है, क्या सरकार ये बताने की कोशिश है कि भले ही राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर वो अर्थव्यवस्था को लेकर कमजोर चीजें दिखाई दें, लेकिन भारत मजबूत है और भारत अपने कदमों के हिसाब से वो तस्वीर दिखा सकता है और कह सकता है कि जनाब देखिए वो सरकार है जो हमेशा गरीबों के साथ खड़ी है, हमेशा व्यापारियों के साथ खड़ी है और हमेशा अपने देश के लोगों के साथ खड़ी है। लेकिन इसके लिए इंतजार करना होगा हमें शनिवार का और देखना होगा कि निर्मला सीतारमन अपना दूसरा बजट कैसे पेश करती हैं। बहुत बहुत शुक्रिया। Editors Choice में इतना ही, बाकी खबरों के लिए आप चलते रहिए सहारा समय के साथ। सहारा।